सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आई होप आप सभी लोग बेहतरीन होंगे और बेहतरीन तरीके से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। आज हम इस वीडियो में 2023 में जो इंग्लिश क्वेश्चन पेपर हुआ है क्लास ट्वेल्थ के अंतर्गत तीन से सोलह जेड डब्ल्यू, इसमें आपका सेक्शन बी यानी कि राइटिंग सेक्शन से आपको एक लेटर लिखने के लिए कहा गया है और लेटर आपको एडिटर के लिए लिखना है। मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसी फिक्स लाइंस बताऊंगा, अगर आपको एडिटर के लिए लेटर लिखना है तो उन लाइंस को आप बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं। तो देखिए आपका क्वेश्चन क्या है, write a letter to the editor of a national daily expressing your concern against unfair practices in competitive examinations, यानी कि प्रतियोगी परीक्षाओं में अनुचित प्रथाओं के खिलाफ अपनी चिंता व्यक्त करते हुए राष्ट्रीय दैनिक के संपादक को पत्र लिखिए। जो आपको पत्र लिखना है उसमें आपको प्रतियोगी परीक्षाओं में जो अनुचित प्रथा हो रही हैं उनके खिलाफ आपको अपनी शिकायत लिखनी है। तो आप जो आंसर लिखेंगे तो सबसे पहले आपको लिखना होता है सेंडर्स एड्रेस, यानी कि भेजने वाले का पता। तो मैंने यहाँ लिख दिया है fifteen comma model town Mayur Vihar Agra, क्योंकि मैं आगरा का निवासी हूँ तो मैंने अपनी तरफ से ये बना लिया है। तो आप कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ, कृष्णापुरी, पश्चिमपुरी, जो भी आपको लगे, ठीक है। और वहाँ आप जहाँ से निवास करते हैं उस ज़िले का नाम लिख देंगे। उसके बाद आपको डेट मेंशन करनी है तो एट्थ जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, यानी आठ जनवरी दो हज़ार तेईस। डेट आप कुछ भी मेंशन कर सकते हैं, इससे वहाँ आपका कोई भी समस्या नहीं होगी। उसके बाद आपको एक लाइन छोड़ देनी है। उसके बाद आप लिखेंगे रिसीवर एड्रेस, यानी प्राप्त करने वाले का पता, और प्राप्त कौन कर रहा है, एडिटर। तो सबसे पहले आप लिखेंगे टू, यानी कि सेवा में द एडिटर, श्रीमान संपादक महोदय। उसके बाद आपको लिखना है न्यूज़पेपर का नाम। तो साथियों यहाँ आपको न्यूज़पेपर का नाम दिया है नेशनल डेली, तो आप लिख देंगे द नेशनल डेली. और यहाँ मैंने इसका प्रकाशन जो है वह लिख दिया है आगरा से। आप चाहे मेरठ, जो भी चाहें कुछ भी लिख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं। तो to the editor the National Daily Agra, यह हो गया आपका रिसीवर एड्रेस। और यहाँ तक आपका बहुत इफेक्टिव रहेगा। आपको यहाँ तक पूरा अच्छे से लर्न कर लेना है, केवल आपका ज़्यादा से ज़्यादा न्यूज़पेपर का नाम ही यहाँ चेंज होगा। उसके बाद अगली लाइन से आप लिखेंगे सब्जेक्ट, यानी कि विषय, और विषय आपको क्वेश्चन पेपर में ही देखने को मिल जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ है। तो unfair practices in competitive examinations, यानी कि प्रतियोगी परीक्षाओं में अनुचित प्रथाएं, प्रतियोगी परीक्षाओं में अनुचित प्रथाएं। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और मैं उम्मीद करता हूं यहाँ तक आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। एडिटर के लिए आपको इतना सब कुछ अच्छे से तैयार कर लेना है प्यारे साथियों। यहाँ केवल आपका सब्जेक्ट चेंज होगा जो आपको क्वेश्चन पेपर में ही देखने को मिल जाएगा।
उसके बाद आपको कुछ और भी चीज़ें एडिटर के लिए फिक्स रखनी है, जैसे रेस्पेक्टेड सर या ऑब्लिक लगाकर मैम या मैडम भी लिख सकते हैं, आदरणीय सर। उसके बाद ये लाइन आपकी फिक्स रहेंगी, through the columns of your esteemed newspaper, आपके सम्मानित अखबार के कॉलमों के माध्यम से, through the columns of your esteemed newspaper, आपके सम्मानित अखबार के कॉलमों के माध्यम से, I would like to draw the kind attention of the concerned authorities towards the fact. मैं इस तथ्य की ओर संबंधित अधिकारी गणों के ध्यान को आकर्षित करना चाहूँगा। ये लाइन आपकी यहाँ तक फिक्स रहेंगी एडिटर के लिए। Through the columns of your esteemed newspaper, आपके सम्मानित अखबार के कॉलमों के माध्यम से, I would like to draw the kind attention of the concerned authorities towards the fact. मैं इस तथ्य की ओर संबंधित अधिकारी गणों के ध्यान को आकर्षित करना चाहूँगा। और यहाँ आप फैक्ट के बाद जो क्वेश्चन मैं आपको दिया है उसी को टॉपिक को आप लिख देंगे। तो यहाँ आपको दिया था against unfair practices in competitive examinations, और तथ्य क्या है आपका, प्रतियोगी परीक्षाओं में अनुचित अनुचित प्रथाओं के खिलाफ। क्लियर हुआ ना साथियों यहाँ तक? और उसके बाद आपको अगले पैराग्राफ से लिखना है, I am writing to express my deep concern about the unfair practices that have become pervasive in competitive examinations in our country. मैं हमारे देश में प्रतियोगी परीक्षाओं में व्याप्त अनुचित प्रथाओं के बारे में अपने गहरी चिंता व्यक्त करने के लिए लिख रहा हूँ। यानी कि जो मेरी गहरी चिंता है उसके बारे में मैं इसमें लिख रहा हूँ। एज अ कंसर्न्ड सिटीजन, यानी कि एक चिंतित नागरिक के रूप में, एज अ कंसर्न्ड सिटीजन, एक चिंतित नागरिक के रूप में, I had I have been following recent news reports about cheating, corruption and other malpractices that have marred several important examinations. यानी कि आई हैव बीन फॉलोइंग, मैं अनुसरण कर रहा हूँ, रिसेंट न्यूज़, हाल ही में जो खबरें हैं, रिपोर्ट्स और सूचनाएँ हैं, अबाउट चीटिंग, धोखाधड़ी के बारे में, करप्शन, भ्रष्टाचार के बारे में, एंड अदर मेल प्रैक्टिसेज, और अन्य जो अन्य जो भ्रष्टाचार हैं या अन्य जो कदाचार हैं उनके बारे में। That have marred several important examinations, जिन्होंने बहुत से जो महत्वपूर्ण परीक्षाएँ हैं उन्हें क्या कर दिया है, खराब कर दिया है या बर्बाद कर दिया है। तो इसका मतलब है as a concerned citizen I have been following recent news reports about cheating, corruption and other malpractices that have marred several important examinations from school level tests to entrance exams for professional courses. यानी कि जो एक, एक मैं चिंतित नागरिक के रूप में मैं धोखाधड़ी, भ्रष्टाचार और अन्य कदाचारों के बारे में हाल ही में जो समाचार रिपोर्टों पर नज़र रख रहा हूँ, जिन्होंने स्कूल स्तरीय परीक्षाओं से लेकर व्यावसायिक पाठ्यक्रमों की प्रवेश परीक्षाओं तक कई महत्वपूर्ण परीक्षाओं को प्रभावित किया है। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं साथियों। उसके बाद आप आगे लिखेंगे, I urge the government and other relevant authorities to take urgent and decisive action to the root out these practices and ensure that competitive examinations are conducted in a fair and transparent manner. मैं सरकार और अन्य संबंधित अधिकारियों से इन प्रथाओं को जड़ से ख़त्म करने के लिए तत्काल और निर्णायक कार्रवाई करने का आग्रह करता हूँ और यह सुनिश्चित करता हूँ कि प्रतियोगी परीक्षाएँ निष्पक्ष और पारदर्शी तरीके से आयोजित की जाएँ। And the use of technology to prevent cheating and fraud. और आगे आप लिखेंगे और धोखाधड़ी रोकने के लिए, यानी कि जो चीटिंग है, धोखाधड़ी है और जो फ्रॉडपन है उसे रोकने के लिए प्रौद्योगिकी का प्रयोग करें। उसके बाद ये अंतिम लाइंस आपको फिर एडिटर के लिए फिक्स रखनी है। आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ, you will kindly publish my letter, कि आप मेरे पत्र को प्रकाशित करेंगे इन योर पेपर, यानी अपने अखबार में। I hope you will kindly publish my letter in your paper, मैं उम्मीद करता हूँ आप दयालुतापूर्वक अपने पेपर में मेरे पत्र को प्रकाशित करेंगे। So that the government and the authorities, ताकि सरकार और संबंधित अधिकारीगण मे रियलाइज our difficulties, हमारी समस्याओं को महसूस कर सकें, and take remedial steps in the in this matter, और इस मामले में उपचारात्मक कदम उठा सकें।
उसके बाद आप लिख देंगे thanking you your sincerely X Y Z. तो इस प्रकार से आप बहुत आराम से संपादक के लिए एक पत्र लिख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके मेरे प्यारे साथी अवश्य बताएंगे, क्योंकि सबसे पहले 2023 के जो भी लेटर हैं उनका सॉल्यूशन आपका अपना फेवरेट चैनल Haresh classes ही आपको प्रोवाइड करा रहा है। Thanks for watching, thank you.